अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। This is Sir Nasim Zulfiqar और आज हम डिस्कस करने वाले हैं सेकेंडरी chemistry में chapter number 17, that is alkyl halides and amines. तो जो Lecture मैं यहाँ पर डिलीवर करने वाला हूँ it is purely related to Federal Text Book Board Islamabad, ठीक। और हंड्रेड परसेंट मैं जो है वो उसके बुक को फॉलो करते हुए Lecture जो है ये आपको डिलीवर करूँगा, इस कंप्लीट चैप्टर की अंडरस्टैंडिंग मैं आपको दूंगा। तो और ये जो Lecture है ये काम आएगा उन तमाम स्टूडेंट्स के जो कि सेकेंड ईयर FEDERAL BOARD के स्टूडेंट हैं, या फिर वो स्टूडेंट जो नस्ट के लिए टेस्ट के लिए तैयारी कर रहे हैं, या फिर एम डी कैट के लिए तैयारी कर रहे हैं थ्रू आउट पाकिस्तान कहीं से भी एम बी बी एस के लिए जो पी एम सी के थ्रू टेस्ट होता है। अब इसमें हमारे पास ये चीज़ है कि जो हमारे पास पी एम सी सिलेबस जो क्वेश्चंस आते हैं वो नॉर्मली FEDERAL BOARD से ताल्लुक़ रखते हैं, इसलिए ज़रूरी है कि अपने रेस्पेक्टिव बोर्ड के अलावा FEDERAL BOARD को भी थॉरली हम उसको स्टडी करें, ठीक है। तो, तो दो कंपाउंड्स के बारे में ये चैप्टर है। तो एक कंपाउंड हमारे पास है आर एक्स, ठीक है, that is alkyl halides, और दूसरा कंपाउंड हमारे पास है R N H two, these are amines, ठीक है। तो सबसे पहले alkyl halides की डिस्कशन यहाँ पर होगी। alkyl halide किसे कहते हैं? तो अगर अल्काइल रेडिकल के साथ आर के साथ अगर हेलोजन अगर कहीं पर अटैचमेंट कर ले, मतलब एक्स अगर अटैच हो जाए, तो this will be called alkyl halide. तो अल्काइल रेडिकल के साथ जब हेलोजन अटैच हो जाता है, halide group as a functional group attach होता है, तो उसको हम लोग कहते हैं alkyl halide. और alkyl halide असल में वो कंपाउंड होते हैं जिसमें एक हाइड्रोजन एटम अल्केन्स का वो रिप्लेस हो जाता है एक हेलोजन एटम से। तो जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे पास अल्केन आर एच होता है, और इस आर एच से अगर हम हाइड्रोजन को रिमूव कर दें और इसमें एक अगर हेलोजन ऐड कर दें तो ये हमारे पास आर एक्स बन जाएगा, जिसको हम alkyl halide कहते हैं, ठीक है। और इन्हीं को हम हेलोजन डेरिवेटिव्स कह सकते हैं अल्केन्स की, कि अल्केन्स का हेलोजन डेरिवेटिव है कि अल्केन में से हाइड्रोजन को रिमूव करने से जो है वो आ, बनता है। ये जनरल फार्मूला इसका आर एक्स हमारे पास कहलाएगा, R is radical and X is halogen. तो आर में कोई भी रेडिकल हो सकता है, that is C N H two N plus one, और जो है वो एक्स में कोई भी हेलोजन हो सकता है, लेट से कि फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, कोई भी हो सकता है। तो ये कंपाउंड हमारे पास होता है ऑर्गेनिक chemistry में alkyl halides, जिनकी डिस्कशन इस चैप्टर में होगी। कितने टाइप्स के alkyl halides होते हैं? तो mono, di, tri, poly halo alkanes different तरह के होते हैं। मोनो हेलो अल्केन भी हो सकता है, डाई हेलो अल्केन भी हो सकता है, ट्राई हेलो अल्केन भी हो सकता है। मोनो हेलो अल्केन वो जिसमें सिर्फ एक ही जो है वो हेलोजन अटैच हो एक मॉलिक्यूल के अंदर, और अगर दो हेलोजन अगर अटैच हो जाएँ तो this will be di halo alkane, और अगर तीन हेलोजन अगर अटैच हो जाएँ this will be tri halo alkane, और अगर ग्रेटर देन थ्री अगर हेलोजन अटैक अटैक अगर अटैच हो, ग्रेटर देन थ्री अगर हेलोजन्स हो तो this will be poly halo alkanes, ठीक है। तो ये टाइप्स हो गए हमारे पास, टाइप्स ऑफ alkyl halides.
ठीक है, नेक्स्ट है क्लासिफिकेशन alkyl halides की। alkyl halides को तीन पार्ट्स में क्लासीफाई किया जा सकता है, प्राइमरी, सेकेंडरी या tertiary alkyl halides. Primary alkyl halides को वन डिग्री कह सकते हैं, सेकेंडरी को टू डिग्री कह सकते हैं और टर्शरी को हम जो है वो थ्री डिग्री alkyl halides कह सकते हैं। ठीक है, तो अब जैसे कि यहाँ पर हमारे पास तो वन डिग्री alkyl halide है, यहाँ पर हमारे पास टू डिग्री alkyl halide है, यहाँ पर हमारे पास थ्री डिग्री alkyl halide है। तो प्राइमरी alkyl halide हमारे पास क्या होंगे, जिसमें हमारे पास फंक्शनल ग्रुप के साथ जो अल्फ़ा कार्बन होगा, अल्फ़ा कार्बन के साथ सिर्फ एक रेडिकल की अटैचमेंट होगी। ठीक है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि this is functional group halogen, और फंक्शनल ग्रुप के साथ ये जो कार्बन फर्स्ट कार्बन है जिस अल्फ़ा कार्बन, और अल्फ़ा कार्बन के की तरफ दूसरा या तो कोई रेडिकल अटैच नहीं है, एक रेडिकल अटैच हो, सूरतों में ये प्राइमरी alkyl halide हमारे पास कहलाता है। तो ये मिथाइल क्लोराइड हमारे पास प्राइमरी alkyl halide है। ठीक है, यहाँ पर भी देख लें इथाइल क्लोराइड, इसमें ये हमारे पास फंक्शनल ग्रुप है और फंक्शनल ग्रुप के साथ हमारे पास जो अल्फ़ा कार्बन है इसके एक ही तरफ रेडिकल के अटैचमेंट और दूसरी तरफ हाइड्रोजन है, तो ये भी प्राइमरी है। इस तरह प्रोपाइल क्लोराइड की बात करेंगे तो ये हमारे पास फंक्शनल ग्रुप, इसके पास अल्फ़ा कार्बन, अल्फ़ा कार्बन के एक तरफ सिर्फ रेडिकल की अटैचमेंट है, so this will be also primary alkyl halide. Secondary alkyl halide क्या होता है, जिसमें हमारे पास फंक्शनल ग्रुप जो है वो अटैच होता है, उसके साथ जो अल्फ़ा कार्बन है, अल्फ़ा कार्बन के दो तरफ अगर रेडिकल्स अटैच हो जाएं this will be secondary alkyl halide. और अगर अल्फ़ा कार्बन के अग, और तो ये देखें दो, ये दोनों कंपाउंड्स हमारे पास यहाँ पर जो है वो सेकेंडरी alkyl halides के हैं। और ये हमारे पास है टर्शियरी alkyl halide, जिसमें ये हमारे पास फंक्शनल ग्रुप है, ये अल्फ़ा कार्बन है, अल्फ़ा कार्बन के तीन तरफ रेडिकल के अटैचमेंट है। तो alkyl halides को तीन पार्ट्स में क्लासीफाई किया जा सकता है, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी। डिपेंड करता है कि अल्फ़ा कार्बन के साथ रेडिकल्स जो जुड़े हुए हैं बॉन्डेड उनकी तादाद कितनी है। ठीक है, अगर एक रेडिकल की अटैचमेंट है तो उसका मतलब वन डिग्री है, अगर दो रेडिकल अटैच है अल्फ़ा कार्बन से उसका मतलब टू डिग्री है, अगर तीन रेडिकल्स अटैच है तो उसका मतलब थ्री डिग्री है। इसी वन डिग्री को हम लोग प्राइमरी कह रहे हैं, टू डिग्री को सेकेंडरी कहते हैं और थ्री डिग्री को हम लोग टर्शरी कहते हैं। ठीक है, I hope so कि ये आपको क्लियर हो चुका होगा। नेक्स्ट है नोमेनक्लेचर। नोमेनक्लेचर मतलब नेमिंग। नेमिंग किस तरह से नाम लिखा जाता है, नेमिंग ऑफ alkyl halides, किस तरह से नेमिंग की जाती है alkyl halide की। तो आप जानते हैं कोई भी ऑर्गेनिक कंपाउंड उसके दो तरह से नाम लिखे जाते हैं, कॉमन सिस्टम ऑफ नेमिंग होती है, आईपीसी नेमिंग ऑफ सिस्टम नेमिंग होती है। कॉमन के अंदर हम इसको नॉर्मली जस्ट लिख सकते हैं alkyl halide, इस तरह से लिखा जाता है। और आईयूपीसी में हम उनको लिखते हैं this will be halo alkane, हेलो अल्केन होता है, जिससे कि हम देख सकते हैं C three H seven B R. अब कॉमन में इसका नाम अगर लिखना है तो ये प्रोपाइल रेडिकल है और ये ब्रोमाइड है, तो alkyl हैलाइड के लिहाज से ये हमारे पास हो गया प्रोपाइल, और हैलाइड की तरह से उसको लिखना है तो ये हो गया हमारे पास bromide. This is actually the common name. IUPAC की बात करें तो this will be bromo and this will be propane. Halo alkane के लिहाज से लिखना है तो ये ब्रोमो प्रोपेन हो गया। इस तरह से आप फर्दर किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड का नाम, किसी भी alkyl हैलाइड का नाम आप इस तरह से दे सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है फिजिकल प्रॉपर्टी है कि alkyl halides की हाई मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट होती है। तो इसकी यहाँ पर हाई मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट होती है, और उसके रीज़न अगर हम उसको अल्केन से कंपेयर करें तो वजह क्या है, because of carbon और हेलोजन बॉन्ड की पोलैरिटी की वजह से। जो alkyl हैलाइड में जो कार्बन हेलोजन बॉन्ड आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर हेलोजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है तो नेगेटिव चार्ज पार्शियली ले लेता है और कार्बन पे पार्शियली पॉजिटिव आ जाता है। तो ये वाला जो बॉन्ड हमारे पास हो जाता है ये पोलर हो जाता है, और पोलर बॉन्ड जब आप जानते हैं, पोलर बॉन्ड जब बनता है तो सूरत में उसके अंदर आयनिक कैरेक्टर आता है, और आयनिक कैरेक्टर आता है तो मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट ये सारी बढ़ जाती है। इसी वजह से अल्केन्स, चूँकि हमारे पास अल्केन्स जो होते हैं वो नॉन पोलर होते हैं, जिस वजह से अल्केन्स की मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट कम होती है। इसी बरक्स alkyl halides पोलर बॉन्ड होने की वजह से जो है वो ज़्यादा मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट रखते हैं। और ये पोलर बॉन्ड होने की वजह आप जानते हैं कि वो जो हेलोजन का हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव होना है, वो इलेक्ट्रॉन पेयर अपनी तरफ चूँकि खींचता है तो नेगेटिव चार्ज जनरेट होता है, कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज जनरेट होता है, तो ये पोलर बॉन्ड बन जाता है हमारे पास है। तो पार्शियल आयनिक कैरेक्टर की वजह से हमारे पास ये high melting point, boiling point रखता है जो alkyl halides होते हैं। नेक्स्ट है प्रिपरेशन ऑफ alkyl हैलाइड के alkyl हैलाइड को किस तरह प्रिपेयर किया जा सकता है, अल्कोहल से प्रिपेयर कर सकते हैं पहला तरीका। अल्कोहल मीन्स के आर ओ एच से इसको प्रिपेयर किया जा सकता है, ठीक है, आर ओ एच से इसको हम प्रिपेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो अल्कोहल से आप इसको बना सकते हैं, alkyl हैलाइड में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब क्या तरीका होता है, डिफरेंट प्रोसेस होते हैं। जैसे यहाँ पर हमने यहाँ पर एक अल्कोहल ले लिया, C this is actually C two H five O H. So यहाँ पर जो हमारे पास अल्कोहल है, this is commonly इसको हम कहें तो this will be ethyl alcohol, और आई यू पी सी में अगर हम इसको कहें तो this will be ethanol, ठीक है। तो इथाइल अल्कोहल या इथेनॉल है, इसका रिएक्शन हम सबसे पहले तो अगर एच सी एल से कर लें तो प्लस ये हो गया, ये माइनस हो गया, और यहाँ पर माइनस और प्लस, तो C two H five C L बन जाएगा और साथ में वाटर लिबरेट हो जाएगा। तो इथाइल क्लोराइड की फॉर्मेशन हमारे पास यहाँ पर होगी। सेकंड, तो ये तो एच सी एल के थ्रू हो गया रिएक्शन। नेक्स्ट हम अगर अल्कोहल का रिएक्शन S O C L two से करें, जिसमें पायरिडीन को हम एज अ सॉल्वेंट इस्तेमाल करें, तो S O C L two this is actually thionyl chloride.
थायोनिल आता है ये S O C L two. एक कंपाउंड हमारे पास होता है C O C L two, this is called carbonyl chloride. Carbonyl chloride जिसको हम लोग कॉमनली फॉस्जीन गैस भी कहते हैं, जो केमिकल वीपन्स बनाने में इस्तेमाल की जाती है, टॉक्सिक पॉइजनस गैस है। तो इसी का जो सल्फ़र सब जो है वो बेस्ड कंपाउंड कार्बोनिल क्लोराइड का वो थायोनिल क्लोराइड होता है, जिसका रिएक्शन हम इथाइल अल्कोहल से देकर हम जो है वो रिएक्शन alkyl हैलाइड की फॉर्मेशन कर सकते हैं। तो सेम ये क्लोरीन बेस्ड alkyl हैलाइड हमारे पास यहाँ पर बनेगा तो प्रोपाइल क्लोराइड बन गया और साथ में एच सी एल और सल्फर डाइऑक्साइड गैस लिबरेट हो जाती है। इस तरह से पी बी आर थ्री से रिएक्शन कर सकते हैं या पी बी आर थ्री में हम जनरल रिएक्शन पी एक्स थ्री ले सकते हैं, जिसमें कोई भी फास्फोरस ट्राई हैलाइड यहाँ पर मौजूद होगा। इसके रिएक्शन के नतीजे में भी हमारे पास alkyl halides बन जाएंगे। अब ये पी बी आर थ्री भी ले सकते हैं, P C P C L three भी ले सकते हैं, यहाँ पर P I three phosphorus triiodide कोई भी लिया जा सकता है, उसका रिस्पेक्टिव आपको जो है ना वो alkyl हैलाइड यहाँ पर आपको मिल जाएगा और साथ में H three P O three liberate होगा। This is called phos phosphorus acid ये हमारे पास कहलाता है। Phosphorus acid as a by product आपको हासिल हो जाएगा। It is not phosphoric acid, वो H three P O four होता है। नेक्स्ट इज आप पी सी एल फाइव के साथ भी रिएक्शन करा सकते हैं। देखिए पी सी एल फाइव के साथ रिएक्शन, पी आई थ्री, देखिए P C L three, P I three और पी बी आर थ्री इनसे हो सकता है, लेकिन फाइव में पेंटा में सिर्फ क्लोराइड के साथ हो सकता है। ठीक है, phosphorus pentabromide P B R five जो आपके पास है या फिर पी आई फाइव आपके पास जो होता है ना, वो पॉसिबल नहीं होता, बिकॉज ये हमारे पास ब्रोमीन आयोडीन का एटॉमिक रेडियस ज़्यादा होता है, तो पाँच ब्रोमीन या पाँच आयोडीन हाई है, मतलब एक लार्ज एटॉमिक रेडियस की वजह से वो फास्फोरस को चारों तरफ से सराउंड नहीं कर सकते। ठीक है, तो इस वजह से पी सी एल फाइव से रिएक्शन हो सकता है, तो हमारे पास इथाइल क्लोराइड बन जाएगा और साथ में पी ओ सी एल थ्री यहाँ पर इस सूरत में लिबरेट होगा एच सी एल के साथ। तो आपने देखा कि यहाँ पर मल्टीपल वेज थे जिसके थ्रू हमने जो है वो alkyl हैलाइड की फॉर्मेशन की बाय मीन्स ऑफ अल्कोहल। ठीक है, नेक्स्ट इसके अल्केन से भी बनाया जा सकता है और अल्केन्स की हमें यहाँ पर हेलोजिनेशन करनी पड़ेगी। अल्केन्स के हेलोजिनेशन करने से भी alkyl हैलाइड बन जाते हैं। हेलोजिनेशन में क्या होगा, हेलोजन से रिएक्शन होगा in the presence of sunlight. तो ये एच न्यू जब लिखा हुआ होता है तो इट मीन्स के सनलाइट, सूरज की रोशनी की मौजूदगी में, और आप ये आप जानते हैं हेलोजिनेशन होगी सब्स्टिट्यूशन के थ्रू होगी, और ये फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन मैकेनिज्म को जो पिछले चैप्टर में हम डिस्कस कर चुके हैं डिटेल में। तो जैसे कि अगर हमने यहाँ पर जो है वो इथेन ले लिया और सी एल टू से रिएक्शन कराया तो एक हाइड्रोजन हटेगा, एक क्लोरीन बढ़ जाएगा, तो इथाइल क्लोराइड बनेगा और एच सी एल बन जाएगा। ठीक है, इसमें हम जो है वो फ्लोरिनेशन नहीं कर सकते हैं और आयोडीनेशन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि फ्लोरिनेशन वेरी फास्ट रिएक्शन होता है जिसकी वजह से हमें प्रोडक्ट हासिल नहीं होता, और आयोडीनेशन के रिएक्शन वेरी स्लो होता है जिसकी वजह से पुअर यील्ड हासिल होती है। तो प्रैक्टिकली जो है वो फ्लोरीन आयोडीन के थ्रू हम alkyl halides की फॉर्मेशन नहीं कर सकते।
नेक्स्ट उसके बाद हम रिएक्शंस देखते हैं alkyl हैलाइड के, आर एक्स के, ठीक है। तो alkyl halides के जो रिएक्शंस हमारे पास हैं वो दो तरह के रिएक्शंस alkyl हैलाइड करता है मेजोरिटी में। एक हमारे पास न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करता है जिसको एस एन रिएक्शन कहते हैं, दूसरा एलिमिनेशन करता है जिसको बीटा एलिमिनेशन रिएक्शन भी कहा जाता है। तो वन बाय वन इसको हम डिस्कस करते हैं। तो nucleophilic substitution reaction alkyl halides के जो जो है ना, ये इसके कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शंस हैं, जिसके मेन रिएक्शंस भी हम इसको कह सकते हैं, जिनकी वजह से alkyl halides मशहूर हैं कि ये हमारे पास न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देते हैं, एस एन रिएक्शंस देते हैं। इसमें यह हमें दिख रहा है यहाँ पर दिस इज alkyl halide जो सबस्ट्रेट हमारे पास है। इसमें अब चूँकि आप जानते हैं कि ये पोलर बॉन्ड है, दिस बॉन्ड इज़ पोलर, और पोलर बॉन्ड होने की वजह से आर एक्स ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, नेगेटिव चार्ज ले लेगा और आर अपने पास पॉजिटिव चार्ज जनरेट करवा लेगा। और देन इससे क्या होगा कि फिर जब हमारे पास कोई न्यूक्लियोफाइल होगा, न्यूक्लियोफाइल इस आर पर अटैक कर सकता है। चूँकि न्यूक्लियोफाइल हमारे पास न्यूक्लियस लविंग होता है, पॉजिटिव लविंग होता है, तो पॉजिटिव चार्ज पर अटैक करेगा ये, तो पॉजिटिव चार्ज पर अटैक करेगा और ये एक्स बाहर निकल जाएगा। तो लिविंग ग्रुप की सूरत में इसको लिविंग न्यूक्लियोफाइल कहते हैं, इसी को यहाँ पर हम लोग लिविंग ग्रुप का नाम भी दे रहे होते हैं। और यहाँ पर ये हमारे पास प्रोडक्ट की फॉर्मेशन हो जाएगी। इसमें चीज़ याद रखना है कि जो अटैकिंग न्यूक्लियोफाइल होगा तो ये must be stronger than R X, it must be stronger than X, इसको जो या स्ट्रॉन्गर देन लिविंग ग्रुप, जो हमारे पास लिविंग ग्रुप है ना, ये लिविंग ग्रुप इससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होगा तो सूरत में वो हमारे पास न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन नहीं हो सकती। मान लेते हैं जैसे कि एक रिएक्शन में लिखता हूँ सी एच थ्री और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ बी आर, और उसके रिएक्शन अगर मैं करा देता हूँ सी एल से, सी एल माइनस से, तो अब यहाँ पर ये तो हो जाएगा कि ये बॉन्ड ब्रेक होगा और सी एल जाकर इस पॉजिटिव पर अटैक कर देगा, तो मिथाइल क्लोराइड बन जाएगा और B R negative as a leaving group बाहर आ जाएगा। लेकिन अगर इसी का रेसिप्रोकल रिएक्शन देखें C H three C L plus B R minus, अब चूंकि क्लोरीन पहले ही ज़्यादा रिएक्टिव है ब्रोमीन से, वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो इस वजह से ये बॉन्ड ब्रेक होकर यहाँ पर कोई रिएक्शन नहीं होगा। तो इसका मतलब कि जो न्यूक्लियोफाइल है it must be stronger than the leaving group, ये एक कॉन्सेप्ट है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब अलग अलग तरह कॉमन लिविंग ग्रुप्स क्या हो सकते हैं जो आर के साथ अटैच हो सकते हैं, लिविंग ग्रुप अलग अलग अटैच हो सकते हैं न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में। इसमें से हमारे पास अमोनिया एक अच्छा लिविंग ग्रुप, अच्छा जो एक्सेलेंट लिविंग ग्रुप्स हैं वो हमारे पास ये एक एरोमेटिक कंपाउंड है बेंजीन के साथ सी एच थ्री और एस ओ थ्री मौजूद है, आगे इसका नाम आएगा, ठीक है। नेक्स्ट इस अमोनिया हमारे पास मौजूद है। वेरी गुड के अंदर आयो-, आयोडाइड है, वाटर है। गुड लिविंग ग्रुप्स के अंदर बी आर माइनस है, फेयरली सी एल माइनस है, poor leaving group F minus है ड्यू टू हाई रिएक्टिविटी, और वेरी पुअर हमारे पास O H minus, N H two minus, R O minus. ये वेरी पुअर लिविंग ग्रुप्स हैं, मतलब कि ये कभी भी जो है ना वो मतलब अपना रेडिकल छोड़कर बाहर नहीं आते, और ऊपर वाले जो वो ईजिली बाहर आ सकते हैं, आयोडीन, ब्रोमीन, क्लोरीन ये सब आ सकते हैं। तो लिविंग ग्रुप का ये चार्ट है, ये आपको जहन में रखना होगा। Excellent, very good, good, fair, poor और वेरी पुअर लिविंग ग्रुप कौन कौन से पॉसिबल हो सकते हैं।
अभी कुछ एग्जांपल्स हैं न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस की, डिफरेंट, मतलब हम यहाँ पर हेलोजन्स के अंदर अटैक कर रहे हैं, आ रहे हैं रेडिकल्स को, न्यूक्लियोफाइल्स को। तो ये सब आपको न्यूक्लियोफाइल्स यहाँ पर दिख रहे हैं, आई माइनस आया, O H minus, O R minus, S H minus, इस तरह से C triple bond R minus, C N minus, C double O R minus, N H three, ये सारे हमारे पास न्यूक्लियोफाइल्स हैं। तो यहाँ पर सब में क्या होगा कि ये बॉन्ड ब्रेक होगा और X as a leaving group बाहर निकलेगा, और ये सारे जो हमारे पास नेगेटिव चार्ज स्पीशी हैं ये पॉजिटिव जो आर मौजूद है, कार्बोकेटाइन है, उस पर जाकर अटैक कर देंगे। ठीक है, तो इस आर पर अटैक होगा। तो फर्स्ट केस में हमारे पास अल्काइल आयोडाइड बन गया, सेकंड केस में अल्कोहल हमारे पास बन गया, थर्ड केस में हम देख सकते हैं यहाँ पर, थर्ड केस में यहाँ पर हमारे पास ईथर बन गया, फोर्थ केस में हमारे पास थायोल या मरकैप्टन बन गया, फिफ्थ केस में यहाँ पर हमारे पास अल्काइन बन गया, सिक्स केस में हमारे पास नाइट्राइल बन गया, जिसको हम लोग नाइट्राइल भी कह सकते हैं और इसी को हम लोग साइनाइड भी कह सकते हैं। नेक्स्ट केस में हमारे पास एस्टर बन गया और फाइनली केस में अमोनियम का एक सॉल्ट हमारे पास यहाँ पर जनरेट हो गया। ठीक है, तो ये हमारे पास सारे न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन थे जिसमें वेरियस डिफरेंट न्यूक्लियोफाइल्स को हमने अटैक करवाया। अब कार्बोकेटाइन और उसकी स्टेबिलिटी के बारे में एक स्लाइड है, इसको समझते हैं। कार्बोकेटाइन किसे कहते हैं? देखो ये दो वर्ड से निकला है, कार्बन से निकला है और कैटाइन से निकला है। ठीक है, आपको पता है कार्बन तो सी होता है, कार्बन एलिमेंट है, और कैटाइन मतलब पॉजिटिव चार्ज, मतलब कार्बन पर जब भी पॉजिटिव चार्ज अटैच हो जाता है इसको हम लोग कहते हैं कार्बोकेटाइन। ठीक है, तो स्टेबिलिटी क्या इसकी होती है कार्बोकेटाइन की? क्योंकि आर एक्स के अंदर आप जानते हैं कि आर एक्स के अंदर कार्बन, आर एक्स के अंदर कार्बन और हेलोजन का बॉन्ड बना हुआ होता है, तो जब एक्स नेगेटिव लेता है तो कार्बन पर ऑटोमेटिकली पॉजिटिव चार्ज जनरेट होता है, तो वो कार्बोकेटाइन बन रहा होता है। स्टेबिलिटी क्या होती है कार्बोकेटाइन की, इसको याद रखना है, ये एक हमारे पास इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो एप्टीट्यूड के हवाले से आपको याद रखना होगा कि थ्री, थ्री डिग्री alkyl halides या टर्शियरी alkyl halides ज़्यादा स्टेबल होते हैं सेकेंडरी से, और सेकेंडरी ज़्यादा स्टेबल होते हैं प्राइमरी से, और प्राइमरी से ज़्यादा स्टेबल होता है सिर्फ मिथाइल ग्रुप, जो सिर्फ सी एच थ्री ग्रुप, जिसमें एक भी रेडिकल अटैच नहीं होता अल्फा कार्बन के साथ, ये सबसे लीस्ट स्टेबल होता है। तो ये stability order primary secondary tertiary के बारे में अभी स्टार्ट में बता दिए इसी Lecture के। थ्री डिग्री, जैसे कि देखिए थ्री डिग्री हमारे पास है टर्शरी ब्यूटाइल रेडिकल, तो ये टर्शरी ब्यूटाइल रेडिकल ये ज़्यादा हमारे पास स्टेबल होगा किससे, इस सेकेंड टू डिग्री से, this is sec propyl radical या आइसोप्रोपाइल रेडिकल, और ये ज़्यादा स्टेबल होगा प्राइमरी इथाइल रेडिकल से, और ये ज़्यादा स्टेबल होगा मिथाइल रेडिकल से। स्टेबिलिटी की वजह क्या होती है यहाँ पर हमारे पास, चूँकि स्टेरिक हिंड्रेंस यहाँ पर प्रोड्यूस होता है, चूँकि मिथाइल रेडिकल हमारे पास जो है ना वो एक बल्कि ग्रुप है, अब चूँकि एक बल्कि ग्रुप है तो बल्कि ग्रुप होने की वजह से यहाँ पर ये हमारे पास स्टेरिक हिंड्रेंस प्रोड्यूस करता है, जिसकी वजह से ईजिली आने वाला कोई न्यूक्लियोफाइल इस पर अटैक नहीं कर पाता है।
तो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन जो होते हैं हमारे पास दो मैकेनिज्म से हमारे पास ये पॉसिबल होते हैं, ठीक है। एक हमारे पास एस एन वन कहलाता है, एक हमारे पास एस एन टू कहलाता है। एस एन वन में क्या होता है कि एस एन वन रिएक्शन में बॉन्ड दो दो अलग अलग स्टेप्स में होता है, बॉन्ड ब्रेकिंग एक अलग स्टेप में होता है और न्यू बॉन्ड एक अलग स्टेप में बनता है। एस एन टू में simultaneous bond formation bond breaking होती है, बॉन्ड की फॉर्मेशन बॉन्ड की ब्रेकिंग एक साथ हो जाती है। तो दो तरह के मैकेनिज्म हम इसमें देखेंगे। सबसे पहले मैं आपको एस एन वन मैकेनिज्म बताता हूँ। एस एन वन से क्या मुराद है, ठीक है। तो एस एन वन से क्या मुराद है? एस एन वन होता है unimolecular nucleophilic substitution reaction. One जो यहाँ पर होता है, वन से मुराद यहाँ पर इसकी मॉलिक्यूलरिटी है, ठीक है। एस एन वन में जो एस एन वन जो आप देख रहे हैं लिखा हुआ है, एस एन वन में जो ये वन है ना इसकी, तो वन इसकी कहलाती है molecularity. This is molecularity. Molecularity या फिर हम इसको ऑर्डर भी कह सकते हैं, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। मॉलिक्यूलरिटी या ऑर्डर क्या होता है कि number of reactant molecules in slow step. किसी रिएक्शन के स्लो स्टेप के अंदर जितने भी नंबर ऑफ रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स होते हैं वो मॉलिक्यूलरिटी या ऑर्डर कहलाता है। तो एस एन वन के अंदर जो वन होता है ये असल में इसका ऑर्डर ऑफ रिएक्शन है, तो इसीलिए हम इसका फुल नाम दे देंगे यूनिमॉलिक्यूलर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। और ये टू स्टेप रिएक्शन मैकेनिज्म है, दो स्टेप में जाकर ये एस एन वन होता है। और एस एन वन के लिए सबस्ट्रेट हमेशा क्या होता है कि हमेशा वन डिग्री alkyl हैलाइड के, sorry three degree alkyl halide के अंदर यहाँ हमारे पास हो रहा होता है, ठीक है। मोस्ट स्टेबल जो हमारे पास कार्बोनियम आयन है, जैसे आप देख सकते हैं कि this is the functional group, ये स्टेप नंबर वन दिखा रहा हूँ मैं आपको। और ये अल्फ़ा कार्बन है, अल्फ़ा कार्बन के तीन तरफ रेडिकल की अटैचमेंट हुई हुई है, R one R two R three, तीन रेडिकल्स अटैच्ड हैं। ये सेम भी हो सकते हैं, अलग अलग भी हो सकते हैं, ठीक है। ये वाला बॉन्ड पोलर बॉन्ड है, ये ब्रेक होगा तो ये माइनस और ये प्लस की सूरत में बाहर निकलेगा। स्लो स्टेप होगी, बॉन्ड ब्रेक होगा और स्लोली स्लोली ये बॉन्ड ब्रेक होकर एक्स माइनस बाहर आ जाएगा और टर्शरी कार्बोनियम आयन हमारे पास ये बच जाएगा। ये स्लो स्टेप है तो यही रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है। और इस रेट डिटरमाइनिंग स्टेप में एक ही मॉलिक्यूल टेक पार्ट ले रहा है, आप देख सकते हैं स्लो स्टेप में। तो ये हम जब इसकी रेट एक्सप्रेशन निकालेंगे तो ये बराबर हो जाएगा के इंटू आर एक्स, चूँकि स्लो स्टेप से ही हम रेट ऑफ रेट इक्वेशन निकाल सकते हैं। तो ये हमारे पास रेट एक्सप्रेशन इसकी लिखी गई है। तो एस एन वन की सूरत में रेट एक्सप्रेशन में सिर्फ और सिर्फ रेडिकल हमारे पास आता है, alkyl हैलाइड आता है, न्यूक्लियोफाइल नहीं आता, चूँकि वो अगले स्टेप में रिएक्शन करता है। तो चूँकि यहाँ पर स्टेरिक हिंड्रेंस ज़्यादा थी ना, तो न्यूक्लियोफाइल डायरेक्ट अटैक इस वजह से नहीं कर सका क्योंकि यहाँ पर हर तरफ बल्कि मॉलिक्यूल्स अटैच थे, ज़्यादा स्टेबिलिटी की वजह से। इस वजह से पहले ये हैलोजन निकलेगा, उसके बाद अटैकिंग होगी।
उसके बाद क्या होगा कि न्यूक्लियोफाइल जाकर इस पर अटैक करेगा और प्रोडक्ट की फॉर्मेशन हो जाएगी और ये हमारे पास प्रोडक्ट बन जाएगा। और इस प्रोडक्ट के अंदर एक चीज़ याद रखनी है कि यहाँ पर रिटेंशन हो जाएगी, रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन। रिटेंशन के क्या मतलब होते हैं, ठीक है, स्ट्रक्चर रिमेन सेम या बॉन्ड पैटर्न रिमेन सेम। इसमें आप देख सकते हैं बॉन्ड पैटर्न जो है ना वो सेम रह रहा है। जैसे R one R two R three इसी सिचुएशन में यहाँ पर मौजूद थे, R one R two R three, ठीक है। और जब न्यूक्लियोफाइल ने यहाँ पर इसके साथ अटैक कर लिया तो फिर आप देखते हैं कि R one R two R three same bond formation यहाँ पर जो है वो मौजूद है। अच्छा, बट यहाँ पर इशू ये होता है कि दोनों साइड से यहाँ पर न्यूक्लियोफाइल अटैक कर सकते हैं, इधर से भी अटैक कर सकते हैं, इधर से भी अटैक कर सकते हैं। तो दो तरह की पॉसिबिलिटी यहाँ पर है, बॉन्ड पैटर्न सेम भी हो सकती है और रिवर्स भी हो सकती है। जैसे यहाँ रिवर्स हो गया ना, चूँकि न्यूक्लियोफाइल की अटैकिंग यहाँ से भी हो सकती है, यहाँ से भी हो सकती है। तो यहाँ पर ये हमारे पास कहलाएगी इन्वर्जन। यहाँ पर बॉन्ड इन्वर्जन आपको दिख रही है और यहाँ पर बॉन्ड रिटेंशन है। रिटेंशन के अंदर क्या होता है कि बॉन्ड सेम रहते हैं, इन्वर्जन में क्या होता है बॉन्ड पैटर्न रिवर्स हो जाता है। तो यहाँ पर 50% आपको इन्वर्जन देखने में मिलती है और 50% आपको बॉन्ड रिटेंशन देखने में मिलती है, एस एन वन मैकेनिज्म जब होता है, ठीक है। जबकि एस एन टू मैकेनिज्म के अंदर क्या होता है कि एस एन टू मैकेनिज्म हमारे पास सिंगल स्टेप में हो जाते हैं और ये वन डिग्री alkyl हैलाइड या फिर प्राइमरी alkyl halides के अंदर होता है हमारे पास ये रिएक्शन, और वन स्टेप में ही होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि न्यूक्लियोफाइल एक ही एक ही स्टेप के थ्रू कार्बन न्यूक्लियोफाइल के बीच का बॉन्ड भी ब्रेक होता है और न्यूक्लियोफाइल कार्बन के बीच का बॉन्ड बनता भी है। तो ये वाला बॉन्ड जो आपको दिखता है, ये वाला बॉन्ड आपके पास हाफ फॉर्म्ड है और ये वाला बॉन्ड आपके पास हाफ ब्रोकन है। जो कि लेस स्टेबल हमारे पास होता है वन डिग्री alkyl हैलाइड, इसलिए साइमल्टेनियसली दोनों काम साथ साथ चल रहे होते हैं। ये एक स्टेट आती है जिसको हम कहते हैं ट्रांजिशन स्टेट, और फाइनली क्या होता है, ये बॉन्ड पूरा ब्रेक हो जाता है, ये बॉन्ड कंप्लीटली जुड़ जाता है और एक्स हैलोजन बाहर निकल जाता है। ये है हमारे पास एक ही स्टेप होता है, यही स्लो स्टेप है। और स्लो स्टेप में आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे पास के दो मॉलिक्यूल टेक पार्ट ले रहे हैं, तो रेट एक्सप्रेशन के अंदर न्यूक्लियोफाइल भी आ जाएगा, alkyl हैलाइड भी आ जाएगा। तो उसका ऑर्डर ऑफ रिएक्शन जो हमारे पास निकलेगा वन प्लस वन, चूँकि कंसंट्रेशन के ऊपर जो एक्सपोनेंट्स हैं उनको ऐड कर दिया जाता है, तो ये सेकंड ऑर्डर का रिएक्शन हमारे पास निकलेगा, इसलिए हम इसको जो है वो बायमोलिकुलर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हम उसको कहते हैं, जो वन डिग्री alkyl halides के अंदर होता है। अच्छा, एस एन टू रिएक्शन में चूँकि बैक साइड से अटैकिंग होती है तो उसमें सिर्फ हमारे पास एक इन्वर्टेड मॉलिक्यूल बनता है और ये हंड्रेड परसेंट इन्वर्जन हमारे पास यहाँ पर पॉसिबल होती है, जबकि वहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो फिफ्टी परसेंट रिटेंशन है और फिफ्टी परसेंट इन्वर्जन है बॉन्ड की, ठीक है। एस एन वन की बात करें और एस एन टू के अंदर हमारे पास हंड्रेड परसेंट इन्वर्जन मॉलिक्यूल हमारे पास यहाँ पर बनता है। तो इस चीज़ को याद रखें, ये एम डी कैट के हवाले से इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो सिंध बोर्ड के अंदर नहीं होता, ठीक है।
अब जो चीज़ हमने पढ़ी S N one S N two की, यहाँ पर अब हम इसको लाइन बाय लाइन में डिफरेंसेस यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि S N one mechanism two step mechanism है, दो स्टेप में होता है, एस एन टू एक स्टेप में होता है। एस एन वन मैकेनिज्म में फर्स्ट स्टेप स्लो होता है, सेकंड स्टेप फास्ट होता है। फर्स्ट स्टेप स्लो इस वजह से होता है कि बॉन्ड ब्रेक हो रहा होता है, सेकंड स्टेप में बॉन्ड बन रहा होता है, इस वजह से वो फास्ट होता है। जबकि इसमें सिर्फ एक ही स्टेप होता है और जो स्लो होता है एस एन टू में। ये यूनिमोलिकुलर होता है तभी एस एन वन कहते हैं, ये बायोमोलिकुलर होता है तभी एस एन टू कहते हैं। ये पोलर सॉल्वेंट में ज़्यादा फेवर्ड होता है, जबकि हमारे पास S N two non polar solvent में ज़्यादा फेवरेबल होता है। इसके लिए आप इस तरह से याद कर लें कि वन है ना तो एक वर्ड लिखा हुआ है तो वन पोलर, और नॉन पोलर में दो वर्ड हैं तो ये हो गया हमारे पास वन और वन मतलब टू, एस एन टू। इस तरह से आप उसको याद कर लें कि एस एन वन पोलर में और S N two non polar में ज़्यादा फेवरेबल होता है। S N one tertiary alkyl halides देते हैं रिएक्शन, और एस एन टू हमारे पास वन डिग्री या प्राइमरी alkyl हैलाइड रिएक्शन दे रहे होते हैं। एस एन वन में फिफ्टी परसेंट इन्वर्जन होती है, फिफ्टी परसेंट रिटेंशन होती है कॉन्फ़िगरेशन की, जैसे भी मैंने बताया, जबकि हमारे पास यहाँ पर हंड्रेड परसेंट रिटेंशन होती है, वो सॉरी इन्वर्जन होती है एस एन टू के अंदर। नेक्स्ट में क्या रेट ऑफ रेट एक्सप्रेशन हम इस तरह से बता सकते हैं, सिर्फ alkyl हैलाइड होगा, जबकि एस एन टू में हमारे पास alkyl हैलाइड के साथ न्यूक्लियोफाइल भी होगा। तो these are the seven differences between S N one and S N two mechanism. I hope so these things are clear. Next हमारे पास सेकंड रिएक्शन हमारे पास होता है, दैट इज एलिमिनेशन रिएक्शन। इसी को हम लोग कहते हैं this will be called beta elimination reaction भी इसको कहा जाता है। बीटा एलिमिनेशन रिएक्शन इसलिए हम इसको कहते हैं बिकॉज बीटा हाइड्रोजन इसके अंदर एलिमिनेट होता है, और ये एडिशन का रिवर्स होता है इसके अंदर फॉर्मेशन ऑफ पाई बॉन्ड। इसकी, इस रिएक्शन के अंदर पाई बॉन्ड हमारे पास जो है वो फॉर्म हो रहा होता है। तो एक ऐसा केमिकल रिएक्शन जिसमें दो ग्रुप, अच्छा एलिमिनेशन रिएक्शन का एक और नाम भी दे सकते हैं इसको हम, इसी को हम लोग कहते हैं डी, सॉरी इसी को हम कहते हैं डी हाइड्रो हेलोजिनेशन। इसी को डी हाइड्रो हेलोजिनेशन कहा जा सकता है चूँकि इसमें हाइड्रोजन हेलोजन दोनों एक साथ रिमूव हो रहा होता है किसी alkyl हैलाइड के अंदर से। तो ये सेकेंड रिएक्शन alkyl हैलाइड का। तो एक ऐसा केमिकल रिएक्शन जिसमें दो ग्रुप मतलब हेलोजन और बीटा हाइड्रोजन दोनों निकल कर, दोनों alkyl हैलाइड से अगर निकल जाते हैं उसको एलिम-, एलि-, जो है एलिमिनेशन रिएक्शन कहा जाता है, और एडजेसेंट कार्बन एटम से ऐसा होता है, ठीक है। अब इसमें भी हमारे पास दो मैकेनिज्म हो सकती है, ई वन और ई टू, दो मैकेनिज्म से हमारे पास हो सकता है। ई वन यूनिमोलिकुलर जो है वो हमारे पास होगा जो दो स्टेप के अंदर होगा। सबसे पहले जैसे यहाँ पर हमारे पास एक दो कार्बन वाला alkyl हैलाइड है और ये टर्श, और चूँकि ई वन है तो सिंपल थ्री डिग्री में होगा, जैसे एस वन थ्री डिग्री में होता है। तो ये हमारे पास कहाँ गया फंक्शनल ग्रुप, ये रहा, this is the functional group. ये अल्फा कार्बन, इसके तीन तरफ रेडिकल के अटैचमेंट है, इसका मतलब थ्री डिग्री है, तो ऐसे ई वन मैकेनिज्म फॉलो करेगा। सबसे पहले यहाँ पर हेलोजन यहाँ से हमारे पास निकलेगा और कार्बोकैटायन की फॉर्मेशन हो जाएगी, ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो जाएगा। देन बीटा हाइड्रोजन के लिए रिमूवल होगी, और जो बेस है वो अटैक करेगा। तो जैसे ये हमारे पास बीटा कार्बन है, तो ये अल्फ़ा कार्बन ये था, ये बीटा कार्बन है, तो बीटा कार्बन से कोई एक हाइड्रोजन यहाँ से रिमूव हो जाएगा और पाई बॉन्ड की फॉर्मेशन हो जाएगी, अल्कीन बन जाएगा। और जो हाइड्रोजन निकलेगा वो बेस के के साथ ओ एच के साथ रिएक्शन कर, कर लेगा, ठीक है, और वाटर की फॉर्मेशन कर लेगा। यही अगर ई टू मैकेनिज्म की अगर हम बात करें तो ई टू मैकेनिज्म क्या होता है, ये दो, ये एक स्टेप के अंदर होगा और ये हमेशा one degree primary alkyl halide के अंदर होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं this is the primary alkyl halide, ये हैलोजन हमारे पास फंक्शनल ग्रुप है, ये अल्फा कार्बन है, इसके एक ही तरफ का रेडिकल अटैच है बस। तो ये निकलेगा हमारे पास, नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज जनरेट होगा और बीटा हाइड्रोजन एक हमारे पास एलिमिनेट हो जाएगा। तो ये ट्रांजिशन स्टेट यहाँ पर हमारे पास आएगी जिससे bond half broken half formed होंगे और साथ में फाइनली हमारे पास ये इथीन की फॉर्मेशन होगी, अल्कीन बन गया। तो पाई बॉन्ड इसके रिएक्शन के अंदर बन जाता है और जो एच निकलेगा वो एक्स के साथ रिएक्शन कर जाएगा। के एक्स मतलब बेस में जो, जो बेस के जैसे पोटेशियम होगा वो एक्स से रिएक्शन करके पोटेशियम हैलाइड बना लेगा और बेस का ओ एच एच से रिएक्शन करके वो जो है वाटर की फॉर्मेशन कर लेगा। चूँकि स्लो स्टेप पहला स्टेप है, ये स्लो स्टेप है, तो रेट, रेट एक्सप्रेशन के लिए यहाँ पर हमारे पास बेस भी हमारे पास होगा और alkyl हैलाइड भी हमारे पास मौजूद होगा रेट एक्सप्रेशन के अंदर। चूँकि स्लो स्टेप के अंदर जो मॉलिक्यूल्स होते हैं रिएक्टेंट के उसको ही लिया जाता है। अच्छा, अब यहाँ पर नेक्स्ट है कि फैक्टर्स यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे कि कौन से फैक्टर्स बताते हैं कि आइदर रिएक्शन एलिमिनेशन होगा कि सब्स्टिट्यूशन होगा, ई रिएक्शन फेवर होगा कि एस एन रिएक्शन फेवर होगा। तो कुछ फैक्टर्स इसके लिए हमारे पास हैं। जैसे पहला फैक्टर है structure of substrate. Tertiary alkyl halides जो है ना वो हमेशा एलिमिनेशन को फेवर करते हैं, जबकि प्राइमरी alkyl halides जो है वो हमेशा सब्स्टिट्यूशन को फेवर करते हैं। जैसे यहाँ पर देख रहे हैं प्राइमरी alkyl हैलाइड हमारे पास है वन डिग्री आर एक्स है और यहाँ स्ट्रॉन्ग बेस हमने यहाँ पर रिएक्शन करा दिया इसका C two H five O N A से, मतलब किसी जो है वो रिएक्शन करा दिया हमने आर ओ एन ए से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सब्स्टिट्यूशन पॉसिबिलिटी होगी, एलिमिनेशन प्रोडक्ट भी बना है बट वो सिर्फ ट्वेल्व परसेंट बना है। चूँकि वन डिग्री था तो सब्स्टिट्यूशन को फेवर किया इसने, सब्स्टिट्यूशन हो गई जो है ना, ये इथॉक्साइड जो आइन है यहाँ पर इसके साथ आकर अटैचमेंट कर गया। लेकिन यही अगर हम थ्री डिग्री alkyl हैलाइड की बात करते हैं, थ्री डिग्री alkyl हैलाइड, ठीक है, तो स्ट्रक्चर हमारे पास यहाँ पर जो सबस्ट्रेट का है तो वो भी जो है वो आ, बताता है कि एलिमिनेशन होगा कि सब्स्टिट्यूशन। जैसे कि हमने देखा यहाँ पर वन डिग्री की सूरत में सब्स्टिट्यूशन हो गई और थ्री डिग्री alkyl हैलाइड जो था जब उसने रिएक्शन किया आर ओ एन ए के साथ in the presence of alcohol, तो वहाँ पर वो हमारे पास सब्स्टिट्यूशन थर्टी नाइन परसेंट दे रहा है, जबकि एलिमिनेशन का जो प्रोडक्ट है वो सिक्सटी वन परसेंट दे रहा है। तो सिंपल यहाँ पर हमें एक चीज़ समझ में आई कि वन डिग्री alkyl हैलाइड जो है वो फेवर करता है सब्स्टिट्यूशन को, जबकि थ्री डिग्री जो है ना वो फेवर करता है एलिमिनेशन रिएक्शन को।
नेक्स्ट है नेचर ऑफ बेस, ये भी हमारे पास फैक्टर है कि रिएक्शन एलिमिनेशन होगा कि सब्सटीट्यूशन। स्ट्रॉन्ग बेसेस जैसे O H, O R, N H two ये एलिमिनेशन देते हैं सब्सटीट्यूशन के बजाय, जबकि वीक बेस जैसे कि आई माइनस, आर एस माइनस ये हमारे पास सब्सटीट्यूशन देते हैं। जैसे ये हमने ये हमने alkyl हैलाइड लिया और उसके रिएक्शन ओ एच माइनस से किया तो देखिए एलिमिनेशन फेवर हो गया। जबकि ये अगर हम एसीटेट आइन से करेंगे, एसीटेट आइन हमारे पास ये रहा और ये एक वीक बेस हमारे पास है, तो ये हमारे पास देखें सब्सटीट्यूशन रिएक्शन ये हमारे पास दे रहा है। तो उसका मतलब सिंपल यहाँ पर इस वाले स्लाइड में क्या बात याद रखनी है कि हमारे पास जो स्ट्रॉन्ग बेस होंगे, स्ट्रॉन्ग बेस फेवर क्या करेंगे भाई, एलिमिनेशन, और जो वीक बेसेस होंगे वो क्या फेवर करेंगे भाई, एस एन, मतलब सब्सटीट्यूशन रिएक्शन फेवर करेंगे, nucleophilic substitution. Nature of solvent भी एक इफेक्ट करता है। नेचर ऑफ सॉल्वेंट में सिंपल ये याद रखना है आपको कि जो हमारे पास नॉन पोलर जो है वो पोलर सॉल्वेंट हमारे पास होता है ना, पोलर हमारे पास पोलर सॉल्वेंट हमारे पास न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन देता है, जबकि नॉन पोलर हमारे पास जो है वो एलिमिनेशन रिएक्शन को तरजीह देता है, एलिमिनेशन रिएक्शन को प्रीफर करता है। जो सॉल्वेंट हम यूज़ करते हैं ना एरो के ऊपर, उस एरो उस सॉल्वेंट की बात कर रहे हैं। तो अल्कोहलिक के ओ एच है ना, तो affects elimination with more polar aqueous K O H is used for substitution. E one is favoured by polar solvent like S N one, in non polar solvent the reaction will follow E two mechanism. ठीक है, सेम यही चीज़ यहाँ पर मैं बता रहा हूँ यहाँ पर आपको कि पोलर सॉल्वेंट हो तो E one S N one यहाँ पर हमारे पास हो जाएगा, जबकि नॉन पोलर सॉल्वेंट में ई टू मैकेनिज्म हमारे पास यहाँ पर फॉलो हो रहा होता है। इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर, टेम्परेचर के भी इफेक्ट है भाई। सिंपल याद रखें कि लो टेम्परेचर अगर हम करते हैं 45 डिग्री सेंटीग्रेड तो हम देख सकते हैं लो टेम्परेचर पर एलिमिनेशन फेवरेबल है। ठीक है, ठीक है, तो लो टेम्परेचर पे हम देख सकते हैं कि एलिमिनेशन हमारे पास यहाँ पर it increase in temperature will favour elimination more than substitution because substitution reaction involves less reorganization of bonds as compared to elimination. जैसे जैसे आप टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो हाई टेम्परेचर पे हमारे पास एलिमिनेशन रिएक्शन जो है ना वो फेवरेबल होना शुरू हो जाता है। जैसे आप देखिए जब टेम्परेचर बढ़ाया गया तो हमारे पास जो एलिमिनेशन का प्रोडक्ट है, जो अल्कीन बन रहा है, वो हमारे पास ज़्यादा बन रहा है। तो हाई टेम्परेचर है तो सिंपल यहाँ पर लिख देता हूँ मैं आपके समझने के लिए कि हाई टेम्परेचर पर एलिमिनेशन फेवर होगा और लो टेम्परेचर पर फेवरेबिलिटी किसकी होगी हमारे पास, एस एन रिएक्शन की होगी या सब्सटीट्यूशन की होगी। तो ये हमारे पास कुछ फैक्टर्स थे। अब उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास आता है ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स का, जिसमें हम ग्रिग्नार्ड्स रिएजेंट को डिस्कस करेंगे। ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स कौन से होते हैं? एक ऐसा ऑर्गेनिक कंपाउंड, एक ऐसा ऑर्गेनिक कंपाउंड जिसके अंदर कोई मेटल भी आ जाए, तो ऐसे ऑर्गेनिक कंपाउंड को हम कहते हैं ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड, जिसका डुअल नेचर हो, ऑर्गेनिक नेचर तो रखे, ऑर्गेनिक नेचर के साथ उसके अंदर मेटल भी इन्वॉल्व हो।
तो वो ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड कहलाता है। जैसे आर ओ एन ए हमारे पास एक ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड है, चूँकि आप देख सकते हैं कि हाइड्रोकार्बन चेन के साथ सोडियम मेटल भी होता है। इस तरह से एक हमारे पास ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड होता है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, जिसको हम लोग कहते हैं आर एम जी एक्स, जिसका जनरल फार्मूला होता है। एक साइंटिस्ट था जिसका नाम था विक्टर ग्रिग्नार्ड। तो विक्टर ग्रिग्नार्ड नाम के साइंटिस्ट ने इसको प्रिपेयर किया था लैब में, उसी के नाम पर यह है ग्रिग्नार्ड्स रिएजेंट। कैसे बनता है alkyl हैलाइड के रिएक्शन मैग्नीशियम से कराया जाएगा ईथर की प्रेजेंस में। ईथर यहाँ पर एज एन इनहिबिटर यूज़ होता है। इनहिबिटर मीन्स के as a negative catalyst use होता है रिएक्शन को स्लो डाउन करने के लिए। क्योंकि मैग्नीशियम यहाँ पर मेटल है, फास्ट रिएक्टिविटी देता है, उसको स्लो डाउन करने के लिए एज अ इनहिबिटर हम यहाँ ईथर को इस्तेमाल करते हैं। और ये आर और एक्स के बीच में एक बॉन्ड मैग्नीशियम का बन जाता है, तो आर एम जी एक्स बन जाता है, अल्काइल मैग्नीशियम हलाइड। ठीक है, अब ये कोई भी अल्काइल मैग्नीशियम हलाइड हो सकता है, जैसे कि C H three M G C L अगर आ जाए, this will be methyl magnesium chloride. और इस तरह से कोई भी पॉसिबिलिटी हो सकती है, किसी भी तरह का alkyl हैलाइड हम यहाँ से प्रिपेयर कर सकते हैं, बना सकते हैं। रिएक्शंस किस तरह के करता है अल्काइल हैलाइड्स, हम ये हमें आप सॉरी ग्रिग्नार्ड रीजन में, तो एल्डिहाइड से कीटोन से पहले रिएक्शन हम यहाँ पर देखते हैं किस तरह से करता है। एल्डिहाइड्स मतलब आर सी ओ एच से रिएक्शन किस तरह से करेगा और कीटोन मतलब आर सी ओ आर से रिएक्शन किस तरह से करेगा। तो सबसे पहले रिएक्शन हम देखते हैं मीथेनॉल से। मीथेनॉल आप जानते हैं एल्डिहाइड है, जिसको हम फॉर्म एल्डिहाइड भी कहते हैं। तो इस तरह से स्ट्रक्चर होता है रिएक्शन विथ मीथेनॉल, ये रिएक्शन विथ फॉर्म एल्डिहाइड। याद रखें जब भी यह फॉर्म एल्डिहाइड से रिएक्शन करेगा तो प्राइमरी अल्कोहल या वन डिग्री अल्कोहल बनाएगा। जैसे ये हमारे पास फॉर्म एल्डिहाइड है, इसकी रिएक्शन मिथाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड से हो गया, ये पोलर बॉन्ड है, ये बॉन्ड ब्रेक होगा और साथ में इधर पर बॉन्ड किस तरह ब्रेक होता है, एम जी और बी आर प्लस हो जाते हैं और ये सी एच थ्री माइनस हो जाता है। तो सी एच थ्री इस कार्बन पर अटैक कर देगा और एम जी बी आर इस ऑक्सीजन पर अटैक कर देगा। इस तरह से कंपाउंड बनेगा। देन इसकी हाइड्रोलिसिस की जाएगी तो यहाँ से बॉन्ड ब्रेक होगा, एच इस ओ के साथ जाकर अटैचमेंट कर लेगा और एम जी बी आर इस ओ एच के साथ निकल जाएगा। ये आप देख सकते हैं प्राइमरी अल्कोहल की फॉर्मेशन हमारे पास यहाँ पर हो जाएगी। इसको प्राइमरी अल्कोहल इसलिए कह रहे हैं कि यहाँ पर हमारे पास फंक्शनल ग्रुप के साथ एक ही जो अल्फा कार्बन इसके एक तरफ रेडिकल के अटैचमेंट है। सेकंड इथेनॉल से हम यहाँ पर रिएक्शन करा रहे हैं, तो इथेनॉल हम कह सकते हैं C H three C double bond O H, दो कार्बन वाला एल्डिहाइड। तो इसी को हम कॉमनली हम इसी को हम लोग क्या कहते हैं भाई, एसिड एल्डिहाइड। जब एसिड एल्डिहाइड से रिएक्शन होगा इथेनॉल का तो यहाँ पर ये हमारे पास सेकेंडरी अल्कोहल या टू डिग्री अल्कोहल बनेगा। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारे पास एसिड एल्डिहाइड है और सेम ये कार्बन ऑक्सीजन का पोलर बॉन्ड ब्रेक होगा, ऑक्सीजन पे माइनस कैरी हो जाएगा, कार्बन पर पॉजिटिव कैरी होगा।
और यहाँ इस तरह से ये बॉन्ड इधर से ब्रेकेज करेगा तो एम जी बी आर पे हमारे पास पॉजिटिव और सी एच थ्री पर नेगेटिव अटैच होगा, तो ये सी एच थ्री हमारे पास यहाँ पर इसके साथ अटैचमेंट कर लेगा और एम जी बी आर इस ऑक्सीजन माइनस के साथ अटैक कर लेगा।
कौन है?
तो ये नॉर्मली हमारे पास जो है एसिड बेस्ड रिएक्शन हमारे पास यहाँ पर एक हुआ और यहाँ से फिर हाइड्रोलिसिस हो गई, यहाँ से ये बॉन्ड ब्रेक होगा, एच इधर पर अटैक करेगा, इधर अटैक करेगा, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं अल्फा कार्बन के दो तरफ रेडिकल है तो सेकेंडरी अल्कोहल यहाँ पर बना, तो ये हमारे पास सेक प्रोपाइल अल्कोहल की फॉर्मेशन हो गई।
भाई उसका दो ही लगाना है कैप्सिकम का। उसका दो ही होता बेटा ज़्यादा होता नहीं।
इसका मतलब ये हमारे पास हो गया कि इथेनॉल के साथ एसिटल्डिहाइड के साथ रिएक्शन करने पर टू डिग्री अल्कोहल बनेगा, जबकि अल्डिहाइड का पहला मेंबर जो फॉर्मल्डिहाइड का उसके साथ हमारे पास वन डिग्री अल्कोहल बना। अब हम एसीटोन के साथ रिएक्शन, प्रोपानोन के साथ रिएक्शन करते हैं, जिसको हम एसीटोन भी कहते हैं। तो एसीटोन आप जानते ही हमारे पास एक कीटोन होता है और कीटोन फैमिली का पहला मेंबर है, जिसमें हमारे पास C H three carbon double bond oxygen C H three ये हमारे पास इसका फॉर्मूला होता है। तो ये एसीटोन से रिएक्शन होगा तो सेम यही है कि पाई बॉन्ड ब्रेक होगा, नेगेटिव पॉजिटिव जनरेट होगा, ये बॉन्ड ब्रेक होगा और पॉजिटिव नेगेटिव जनरेट होगा, एम जी बी आर इस ऑक्सीजन से अटैक कर जाएगा और सी एच थ्री माइनस इस कार्बन से अटैक कर जाएगा। और ये हम देख सकते हैं यहाँ पर हमारे पास अल्फा कार्बन के, और फिर यहाँ पर सॉरी हाइड्रोलिसिस होगी, और ये जब हाइड्रोलिसिस सेकंड स्टेप के अंदर होगी तो यहाँ पर ओ के साथ जो वाटर का एच प्लस है वो अटैक कर जाएगा। और अब यहाँ पर देखेंगे तो अल्फा कार्बन के तीन तरफ रेडिकल है, ये फंक्शनल ग्रुप है, टर्शरी अल्कोहल या टर्शरी ब्यूटाइल अल्कोहल की फॉर्मेशन हमारे पास हो गई। तो समराइज अगर हमारे पास किया जाए तो फॉर्म एल्डिहाइड से जो हम अगर ले लेंगे, फॉर्म एल्डिहाइड के सूरत में हमारे पास प्राइमरी अल्कोहल बनेगा। अगर एसिड एल्डिहाइड या एसिड एल्डिहाइड के अलावा दूसरा और कोई भी एल्डिहाइड ले लें फॉर्म एल्डिहाइड को छोड़कर, तो टू डिग्री अल्कोहल बनेगा हमारे पास। और अगर कीटोन अगर हम ले लेते हैं, कोई भी कीटोन हम ले लें, लेट्स से एसीटोन ले लिया इस रिएक्शन में, तो वो हमारे पास थ्री डिग्री अल्कोहल की फॉर्मेशन करेगा। एस्टर से अगर हम रिएक्शन करा दें तो क्या होगा, R C double O R ester से रिएक्शन कराया जाएगा। तो जैसे कि इथाइल एसीटेट हमने ले लिया, ये एस्टर है, तो सेम बॉन्ड फॉर्मेशन इस तरह से हो गई हमारे पास कि ये हमारे पास नेगेटिव हो गया, ये हमारे पास पॉजिटिव हो गया, पाई बॉन्ड ब्रेक हुआ, नेगेटिव पॉजिटिव, तो इस तरह अटैचमेंट हो गई। फिर हाइड्रोलिसिस किया गया है यहाँ पर, हाइड्रोलिसिस करने पर ये माइनस और प्लस इधर हो गया और एसीटोन की यहाँ पर हमारे पास फॉर्मेशन हो गई, ठीक है।
पाँच वापस जाएगा।
तो फाइनली फिर एसीटोन का reaction then excess of methyl magnesium bromide से करेंगे तो then tertiary alcohol three degree alcohol दोबारा से बन जाएगा। तो मतलब एस्टर से रिएक्शन करने की सूरत में भी हमारे पास थ्री डिग्री आर एक्स बनता है, ये आप याद रखें। तो इस रिएक्शन में हमें दिखा है होते हुए।
सी ओ टू से रिएक्शन करेंगे कार्बन डाइऑक्साइड से तो कार्बोक्सिलिक एसिड की फॉर्मेशन होगी, ठीक है। सेम मैकेनिज्म के थ्रू हो जाएगा सी ओ टू से रिएक्शन करने पर। जैसे कि अगर हम यहाँ पर R C double bond O O H ले लेते हैं और सी ओ टू से रिएक्शन कराते हैं तो सी ओ टू से रिएक्शन इस तरह से होगा। सॉरी, ये मैंने कुछ गलती कर दी यहाँ पर, let me remove it, thank you for your waiting. हाँ जी, तो कह रहे हैं कि अगर हम अगर हम alkyl halide ले लेते हैं कोई भी आर एम जी एक्स, ये जो रिएक्शन सी है मैं उसका बता रहा हूँ आपको किस तरह से कार्बन डाइऑक्साइड से रिएक्शन करने से कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है। तो इसकी रिएक्शन हम करा देते हैं कार्बन डाइऑक्साइड गैस के साथ सी ओ टू के साथ। ये सी ओ टू का स्ट्रक्चर मैंने बना दिया। यहाँ एक पाई बॉन्ड ब्रेक होगा, नेगेटिव पॉजिटिव जनरेट होगा, देन यहाँ पर नेगेटिव पॉजिटिव जनरेट होगा और अटैकिंग हो जाएगी। तो R C double bond O और ओ एम जी एक्स बनेगा। देन उसके बाद इसकी हाइड्रोलिसिस की जाएगी, मतलब वाटर से रिएक्शन होगा प्लस माइनस, और यहाँ से ये बॉन्ड ब्रेक होगा, this will be minus, this will be plus. और ये आप देख सकते हैं कि हमारे पास कार्बोक्सिलिक एसिड की फॉर्मेशन हो गई और साथ में एम जी एक्स ओ एच एक हमारे पास बाय प्रोडक्ट की सूरत में अलग हो गया। तो ये कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है किस सूरत में, जब कार्बन डाइऑक्साइड से रिएक्शन होता है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का। अगर हम यहाँ मिथाइल मैग्नीशियम हैलाइड यूज़ कर लेंगे तो सूरत में एसिटिक एसिड बन जाएगा, जो हमारे पास मोस्ट फेमस कार्बोक्सिलिक एसिड है। ठीक है बच्चों, तो alkyl halide का टॉपिक तो यहाँ पर ख़त्म हो गया। अब हम आते हैं amines की तरफ। amines क्या होते हैं भाई? आर एन एच टू। क्योंकि आपको पता है जो चैप्टर हमारे पास सेवनटीन है, सत्रहवां चैप्टर FEDERAL BOARD का, तो alkyl halides के साथ alkyl halides को डिस्कस कर लिया। अब हमारे पास amines की डिस्कशन यहाँ पर हमें करनी है, ठीक है। तो amines की नेमिंग, कॉमन नेमिंग सिस्टम में इसको हम क्या लिख सकते हैं? कॉमन नेमिंग में इसको हम लोग जस्ट अल्काइल अमाइन की तरह से नाम लिखते हैं, ये एक कॉमन याद रख लें।
पढ़ने की आवाज़ आ रही है ना? पढ़ने की आवाज़ है।
जैसे ये हमारे पास इथाइल अमाइन है, ठीक है, प्राइमरी अमाइन हो गया चूँकि अल्फा कार्बन के एक तरफ रेडिकल है। ये हम देख सकते हैं कि ये हमारे पास ये भी प्राइमरी अमाइन है, बट ये हम अगर यहाँ नंबरिंग करते हैं तो this will be one, numbering यहाँ पर अगर हम करें लॉन्गेस्ट कार्बन चेन की सूरत में तो दिस विल बी एक दो तीन चार पाँच छः कार्बन है, this will be two hexyl amine. Second position पर लगा हुआ है हमारे पास amine, this is two hexyl amine, ये भी प्राइमरी अमाइन है। लेकिन यहाँ पर आप देखें तो ये फंक्शनल ग्रुप के दो तरफ रेडिकल, ये हमारे पास सेकेंडरी अमाइन है और दो मिथाइल अटैच है, तो this will be dimethyl amine. और यहाँ पर इसको देखें इधर पर आप, तो यहाँ पर इसमें हमारे पास सॉरी यहाँ पर हमारे पास तीन तरफ रेडिकल अटैच है, वन टू थ्री तरफ थ्री टाइम्स, तो ये टर्शरी अमाइन है, तो ये ट्राई मिथाइल अमाइन हमारे पास भी कहला जाएगा, ठीक है। तो ये कॉमन नेम सिस्टम है। इस तरह से एक हमारे पास पायरिडीन भी हमारे पास होता है। पायरिडीन क्या होता है, बेंजीन रिंग के साथ अगर नाइट्रोजन अटैच हो तो ये भी एक टर्शरी अमाइन हमारे पास होता है, ठीक है। तीन इस तरह से और भी हमारे पास कुछ और कंपाउंड या कॉमन नेम के लिहाज से देख लें, अमाइंस के कॉमन नेम्स की बात कर रहे हैं तो टोलुइडीन, टोलुइडीन किससे किसे कहा जाता है कि टोलुइन के साथ अगर एनिलीन दोनों आ जाए, मतलब टोलुइन आप जानते हैं क्या होता है कि हमारे पास बेंजीन रिंग के साथ सी एच थ्री अटैच हो जाए, this will be toluene. और एनिलीन किसे कहते हैं, बेंजीन रिंग के साथ अगर एन एच टू अटैच हो जाए। तो यहाँ पर जो है वो टोलुइन का टोलू ले लिया और, और, और आई एन ई आखिरी का लेके टोलुडीन कर दिया हमने इसको, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एनिलीन भी मौजूद है और टोलुइन ग्रुप भी अटैच है। यहाँ से ये टोलुइन है और यहाँ से ये हमारे पास एनिलीन है, तो इसको हम लोग पी टोलुइडीन कह देंगे, चूँकि यहाँ पर पैरा पोजीशन पर हमारे पास अटैचमेंट हुई हुई है। और यहाँ पर देख लें एनिलीन ये भी है, लेकिन नाइट्रोजन के साथ हमारे पास मिथाइल ग्रुप भी अटैच है, तो इसको एन मिथाइल एनिलीन हम इसको कह सकते हैं, ठीक है। तो नाइट्रोजन के साथ चूँकि मिथाइल अटैच है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं नाइट्रोजन के साथ दो जगह पर मिथाइल अटैच है, तो एन एन डाई मिथाइल एनिलीन कहलाएगा। और यहाँ पर टोलुडीन के साथ ये मौजूद है तो एन एन डाई मिथाइल और ये पी टोलुडीन कहलाएगा। हमारे पास पैरा पोजीशन पर टोलुइन भी लगा है। ये सारे हमारे पास कॉमन नेम्स होंगे, ये आप याद रखें नेम्स को। आईयूपीएसी सिस्टम में जस्ट सिंपल है, अमाइनो अल्केन के लिहाज से नाम लिख लेते हैं, अमाइनो अल्केन के लिहाज से नाम लिखते हैं। चूँकि आईयूपीएसी में आप जानते हैं फंक्शनल ग्रुप का नाम पहले आता है और कार्बन चेन का नाम एंड में आता है, तो अमाइनो अल्केन कह देंगे। जैसे ये अमाइनो मीथेन हो गया, ये हमारे पास लॉन्गेस्ट कार्बन चेन बनाएंगे तो टू अमाइनो ब्यूटेन हो जाएगा। यहाँ पर लॉन्गेस्ट कार्बन चेन में हमारे पास मिथाइल अमाइनो इथेन कहलाएगा, this is di methyl amino butane कहलाएगा। तो ये हमारे पास कॉमन आईयूपीएसी नेमिंग सिस्टम है। अमाइंस को प्रिपेयर किस तरह से किया जा सकता है? अमाइंस को प्रिपेयर करने के डिफरेंट हमारे पास तरीके हैं। alkyl हैलाइड के पहला तरीका है alkyl हैलाइड के रिएक्शन अगर हम अमोनिया से करा दें तो यहाँ पर एन एच थ्री ग्रुप जो है वो एन एच टू और एच में ब्रेक हो जाएगा और ये माइनस प्लस हो जाएगा और ये हमारे पास प्लस माइनस हो जाएगा। तो ये इधर अटैचमेंट होगी, इधर अटैचमेंट हो जाएगी, इथाइल अमाइन की फॉर्मेशन हो जाएगी। नाइट्रोजन कंटेनिंग फंक्शनल ग्रुप के जरिए भी बना सकते हैं, जैसे नाइट्राइल्स के थ्रू बना सकते हैं। नाइट्राइल्स क्या होते हैं? R C triple bond N, इनके थ्रू बनाया जा सकता है। नाइट इनको नाइट्राइल्स भी कहा जा सकता है, साइनाइड भी कहा जा सकता है। तो इनकी रिडक्शन करके बना सकते हैं। रिडक्शन हम किससे कहते हैं? Reduction is actually addition of hydrogen. Nitriles की रिडक्शन करनी है तो यहाँ पर रिड्यूसिंग एजेंट हम lithium aluminium hydride L I A L H four use करेंगे, जो हमारे पास हम जानते हैं it is actually one of the complex hydride, जिसको हाइड्रोजन के टॉपिक में हमने पढ़ रखा है। तो ये क्या करेगा, रिड्यूसिंग एजेंट के तौर पर ऐड करेगा और हाइड्रोजन ऐड कर देगा। यहाँ से दोनों पाई बॉन्ड टूटेंगे और दो हाइड्रोजन यहाँ पर अटैक कर लेगा तो अमाइन की फॉर्मेशन हो जाएगी, ठीक है।
नेक्स्ट है रिडक्शन ऑफ नाइट्रो कंपाउंड की रिडक्शन कर सकते हैं, जैसे नाइट्रोबेंजीन हमारे पास इसकी रिडक्शन की जाएगी टिन और एच सी एल की प्रेजेंस में, तो ये नाइट्रो ग्रुप यहाँ से हटेगा, ठीक है, ऑक्सीजन यहाँ से हटेगा और दो हाइड्रोजन अटैच हो जाएंगे, तो एनिलीन की फॉर्मेशन हो जाएगी। एनिलीन भी एक तरह का अमाइन है, लेकिन ये एरोमेटिक अमाइन होता है, बेंजीन के साथ एन एच टू लगा होता है। अमाइड की रिडक्शन से भी बनाया जा सकता है, जिसको हम हॉफमैन डिग्रेडेशन रिएक्शन कह सकते हैं। ये एक नेम रिएक्शन है, हॉफमैन साइंटिस्ट का नाम उसके नाम पर है। अमाइडो ग्रुप आप जानते हैं, R C double bond O N H two, this is amide. इसकी भी रिडक्शन करनी है तो यहाँ पर हम इधर पर ब्रोमीन यूज़ कर लेंगे in the presence of K O H, और यहाँ पर ये हमारे पास सी एच थ्री के साथ ये पूरा हमारे पास ये मॉलिक्यूल ये रिमूव हो जाएगा, ये हट जाएगा और C H three N H two साथ में अटैच हो जाएंगे, तो ये हमारे पास मिथाइल अमाइन हमें मिल जाएगा, ठीक है। तो this is also the reduction of amide, जिसमें हमने ऑक्सीजन को हटाया, रिमूव किया इस मॉलिक्यूल में से। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखिएगा इसमें अमाइंस के टॉपिक के अंदर कि मिथाइल अमाइन पी जो है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्गर बेस होता है अमोनिया के। जैसे C H three N H two अगर हम देख लेना, C H three N H two, तो ये ज़्यादा स्ट्रॉन्गर बेस है किससे भाई, अमोनिया से। अमोनिया भी बेसिक नेचर रखता है, बट मिथाइल अमाइन ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है because of the hyper conjugation of C H three. तो सी एच थ्री अपना इलेक्ट्रॉन पेयर एन एच टू को देकर इसको ज़्यादा स्ट्रॉन्गर एक बेस बना लेता है। तो एक ये पॉइंट आप याद रखें बेटा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है एम डी कैट के लिए। और ऑर्डर ऑफ बेसिसिटी, अगर अमाइंस के अंदर बेसिसिटी का ऑर्डर कहा जाए तो सेकेंडरी अमाइन ज़्यादा बेसिक होता है प्राइमरी अमाइन से, और प्राइमरी अमाइन ज़्यादा बेसिक होता है टर्शरी अमाइन से। जैसे कि अगर हम नाइट्रोजन ले लें यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ पर दो रेडिकल्स अटैच हों, और नाइट्रोजन ले लें एक रेडिकल अटैच हो, और नाइट्रोजन ले लें तीन रेडिकल अटैच हो, तो अभी मैंने क्या बताया कि रेडिकल्स के इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर सकते हैं तो वो ज़्यादा बेस, बे, बेसिसिटी बढ़ा देते हैं। तो कहने को तो टर्शरी अमाइन की ज़्यादा होनी चाहिए थी, चलिए ये तो पता है सेकेंडरी के प्राइमरी से ज़्यादा ये है कि दो रेडिकल्स अटैच्ड हैं, तो दोनों इलेक्ट्रॉन पेयर अपना डोनेट कर रहे हैं इस नाइट्रोजन को, तो टर्शरी के तो सबसे ज़्यादा होनी चाहिए थी बेसिसिटी, लेकिन प्राइमरी से भी कम होती है। वजह क्या होती है, जब तीन तरफ रेडिकल अटैच हो जाते हैं ना, तो यहाँ पर हमारे पास एक जो है ना हाई स्टेरिक हिंड्रेंस प्रोड्यूस हो जाती है। हाई स्टेरिक हिंड्रेंस की वजह से चूँकि बल्कि मॉलिक्यूल आ गए हैं तो फिर ये हाइड्रोजन को एक्सेप्ट नहीं कर पाता, जिसकी वजह से ये हमारे पास इसकी बेसिसिटी टर्शरी की कम हो जाती है। तो टू डिग्री सबसे ज़्यादा है, वन, वन डिग्री उसके बाद, और सबसे कम बेसिसिटी थ्री डिग्री के अमाइंस के अंदर। इसको आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ठीक है। अमाइंस की रिएक्शन देख लेते हैं। अमाइन के हमारे पास कुछ रिएक्शंस हैं। पहले रिएक्शन है एसिड हैलाइड के साथ रिएक्शन कराएंगे अमाइन का, तो क्या होगा, तो ये अमाइन आर एन एच टू है, इसका रिएक्शन एसिड हैलाइड से हो गया। एसिड हैलाइड ग्रुप आपको दिख रहा है यहाँ पर, कार्बोनिल के एक तरफ हैलोजन है, और इसके नतीजे में हमारे पास यहाँ पर क्या बनेगा, एन एच टू यहाँ पर हमारे पास ब्रेकेज कर लेगा की सूरत में, आर एन एच और एच की सूरत में, प्लस माइनस, और ये माइनस प्लस हो जाएगा, सी एल इस एच के साथ निकल जाएगा और एन एच आर यहाँ पर जुड़ जाएगा। तो ये मॉलिक्यूल हमारे पास बन जाएगा, एक सेकेंडरी अमाइड या टू डिग्री अमाइड यहाँ पर हमारे पास फॉर्म हो जाएगा इस रिएक्शन में। नेक्स्ट है अमाइन का रिएक्शन। अब alkyl halide के साथ अगर करेंगे तो बड़ा बेसिक रिएक्शन है, ठीक है, तो इसको हम अल्काइलेशन रिएक्शन यहाँ पर हम इसमें कह सकते हैं। अब यहाँ पर होगा क्या कि यहाँ से ये बॉन्ड ब्रेक होगा और एन एच टू में यहाँ पर हमारे पास ये बॉन्ड एन एच और एच में ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। तो ये प्लस माइनस और ये माइनस आई जो है वो इस एच के साथ निकल जाएगा और ये बाकी मॉलिक्यूल जुड़ जाएंगे और डाईथाइलामाइन की फॉर्मेशन हमारे पास हो जाएगी। नेक्स्ट है प्राइमरी alkyl halide की रिएक्शन हम अगर हम एल्डिहाइड या कीटोन से कर दें, जैसे यहाँ पर हमने एसिटल्डिहाइड से किया है, एसिटल्डिहाइड से रिएक्शन कर दिया है इथाइल अमाइन का रिएक्शन, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं इधर पर किस चीज़ की फॉर्मेशन हुई है यहाँ पर कि ये तो सी टू एच फाइव है, C two H five N H two, यहाँ से एच टू पूरा रिमूव हो गया है इस ऑक्सीजन के साथ, ठीक है, तो वाटर बन के रिमूव हो गया होगा और बाकी बॉन्ड्स आपस में जुड़ गए हैं। और ये जो कंपाउंड हमारे पास यहाँ पर बना इसको हम कहते हैं शिफ्स बेस। साइंटिस्ट का नाम है, इसको याद रखना है, this is an important thing to remember, Schiff's base. तो शिफ्स बेस कब बनता है भाई कि जब प्राइमरी अमाइन के रिएक्शन एल्डिहाइड या कीटोन से होता है, ठीक है, शिफ्स बेस की फॉर्मेशन होती है, जो यहाँ पर आपको दिख रहा है नाइट्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन पेयर होगा जब वो डोनेट कर सकता है, तो ये शिफ्स बेस कहलाता है। नाइट्रस एसिड के साथ अगर हम इसके रिएक्शन कराएंगे, नाइट्रस एसिड क्या होता है, this is H N O two, nitrous acid. इसको नाइट्रिक एसिड नहीं कहा जा सकता है क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट कम होती है। ठीक है, माइनस फोर यहाँ पर होगी और यहाँ पर प्लस वन, तो यहाँ पर जस्ट प्लस थ्री आ रही है। नाइट्रिक एसिड जो एच एन ओ थ्री होता है यहाँ पर नाइट्रोजन प्लस फाइव में होता है, चूँकि ऑक्सीडेशन स्टेट ज़्यादा है इस वजह से उसको नाइट्रिक एसिड कहते हैं। तो यहाँ पर हम नाइट्रस एसिड के साथ रिएक्शन करा रहे हैं अल्काइल अमाइन का, तो उस सूरत में हमारे पास क्या होता है, डायजोनियम आयन हमारे पास फॉर्म होता है। तो डायजोनियम आयन यहाँ पर आप देख सकते हैं, नाइट्रोजन ट्रिपल पर नाइट्रोजन पे जो पॉजिटिव चार्ज जब नाइट्रोजन पे अटैच होता है तो वो डायजोनियम आयन होता है जिसकी फॉर्मेशन हमारे पास यहाँ पर होती है। ठीक है बच्चों, तो this is all about chapter number, this is chapter number seventeen, that is alkyl alkyl halides and amine, जिसको कम्प्लीटली FEDERAL BOARD से मैंने लाइन बाय लाइन आपको रीड करवा दिया है। तो ये सेकंड ईयर FEDERAL BOARD के स्टूडेंट्स के लिए और साथ में एम डी कैट के स्टूडेंट्स के लिए, या वो स्टूडेंट जो नस्ट के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या फास्ट के लिए, प्यास के लिए, उनके लिए काफ़ी ज़्यादा फ्रूटफुल रहेगा। तो अगर आपको ये Lecture और मेरी ये मेहनत आपको पसंद आई है तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे इस Lecture को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।
मैं अपने इस चैनल के अंदर जो चैनल है Sir Nasim Zulfiqar, तो मैं ख़ुद Sir Nasim Zulfiqar आपसे बात कर रहा हूँ। तो मैं इस चैनल के अंदर तमाम M D CAT, E CAT के lectures, first year second year के, पंजाब FEDERAL BOARD, सिंध बोर्ड तमाम मैंने इंक्लूड किए हुए हैं, जिससे आप अपनी बेहतर तैयारी करके जो आपके ड्रीम है उसको आप अचीव कर सकते हैं। तो बेस्ट ऑफ लक तमाम स्टूडेंट्स को आ, इस Lecture के लिए आ, के लिए कि अगर आपको कुछ समझ में नहीं आती तो Whatsapp नंबर मेरा मौजूद है, आप उस पर मुझसे पूछ सकते हैं। और बेस्ट ऑफ लक अगेन तमाम स्टूडेंट्स को अपने एग्ज़ाम्स के लिए, जो भी एग्ज़ाम्स आगे जाकर आप देने वाले हैं। I hope so कि आप सब फ्लाइंग कलर्स के साथ उसको आप आ, पास करें। तो इंशाल्लाह जल्द मुलाकात होगी नए Lecture के साथ। तब तक के लिए अपने टीचर Sir Nasim Zulfiqar को इजाज़त दें। अल्लाह निगहबान।